सिंपल तरीके से बनी हुई palak ki sabji हम लोग रोज़ बनाते हैं। आज बनाएंगे lasooni palak. लहसुनी पालक बहुत ही टेस्टी होता है, बड़े तो बड़े बच्चे भी खा लेते हैं इस तरीके से बना के। सबसे पहले पालक को हम बॉईल करेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे, उसके बाद इसे दो मिनट तक उबालेंगे। ढक्कन लगा देंगे। दो मिनट हो गए हैं, अब इसका ढक्कन खोल देंगे। पालक उबल गया है, अब फ्लेम बंद कर देंगे। उसके बाद इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। पालक को ठंडा कर लिया है। पानी से पालक को हम निकाल देंगे, इसका पानी अच्छे से निकाल देंगे। उसके बाद इसमें से थोड़ा सा हिस्सा हम ऐसे ही रख देंगे और बाकी पालक को हम पीस लेंगे। पालक को पीसने के लिए मैंने मिक्सी का जार ले लिया है, उसमें पालक को डाल दूंगी और इसका एक पेस्ट बनाएंगे। पेस्ट तैयार हो गया है। अब एक कढ़ाई या पैन को गरम करेंगे, उसमें लगभग दो चम्मच तेल डालेंगे। उसके बाद एक चम्मच जीरा डालेंगे और साथ में ही ढेर सारा लहसुन डालेंगे। lasooni palak बना रहे हैं तो लहसुन ज़्यादा डालना है। और साथ में ही एक कटा हुआ प्याज भी डालेंगे। प्याज और लहसुन को अच्छे से भूनेंगे। प्याज को थोड़ा सुनहरा कलर होने तक भूनना है। उसके बाद इसमें कटी हुई दो हरी मिर्च भी डाल देंगे। सब चीज़ों को थोड़ी देर के लिए और पका लेंगे। इस तरीके की palak ki sabji खाने में बहुत ही टेस्टी होती है, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए। अब इसमें कटा हुआ टमाटर डालेंगे। टमाटर और प्याज को अच्छे से पकाना है। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अब इसे थोड़ा सा पकने देंगे। सारे मसाले को अच्छे से पकाना है। टमाटर पक गए हैं। अब इसमें हमने जो पालक को बचा के रखा था उसे डाल देंगे। इसे मसाले के साथ मिक्स कर देंगे। उसके बाद जो हमने पीसा हुआ है पालक उसे भी डाल देंगे।
बहुत ही आसान है इस सब्जी को बनाना, बहुत जल्दी भी बन जाती है। अब इसे मिक्स करेंगे पालक को सारे मसाले के साथ। अब इसे एक मिनट के लिए पकाएंगे। बनके तैयार हो गई है लहसुनी पालक। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।